अगर रेगिस्तान की हो तो यहां भी लोगों का हाल बुरा है राजस्तान में भारी बारश हो रही है इसकी वज़ा से सडकें समंदर बन चुकी हैं घरों में पानी घोस आया है और नदियां उफान मार रही हैं ऐसे ही एक तस्वीर राजस्तान के बाराश से भी सामनी आई यहाँ एको फंती नदी को पार करने की कोशिश में दो लोग बह गए देखी पार के कहर की ये तफ़्ीरे जरा दिल ठाम कर देखी चल के जलजले का ये खौफनाक मनजर आपके होश उड़ा देगा जिन्दगी देने वाला पानी अगर बेकाबू हो जाए इसकी बानगी देखने से पहले अपने दिल को ठाम दीशे ये तस्वीरे राजिस्थान के बारा जिले की है जहाँ भारी बारिश की वज़ा से बरसाथी रदियां उपवान पर है जिन नदियों में कभी पानी रज़र नहीं आता था वहाँ आप जलका जलजरा देखने को मिल रहा है पानी पुलों के उपर से बेकाबूर अफ़तार के साथ ऐसे बेह रहा है मानो अपने साथ सब कुछ बहा ले जाएगा पार के इसी बवंडर में फ़सी हैं दो जिन्दियां जिनें किनारा पकड़ पाना मुश्किल हो रहा है पुल पार करते वक्त इनकी मोटर साइकल पानी में गिर गई पानी में मोटर साइकल बहना जाए इसलिए दोनों युवक उसे पकड़ कर किसी तरह बाहर निकलने की कोशिच कर रहे हैं तूफानी लहरों पर पार पाने की अभी जद्दो जहद चल ही रही थी की अचानक से एक युवक का पाउं फिसल गया और वो सीधा पानी में गिर गया इसी बीच किनारे पर खड़ी भीड ने शोर मचा दिया किनारे पर खड़े तीन लोग इन्हें बचाने के लिए एक एक कन पानी में उतरे भी लेकिन तब तक ये दोनों युवक मोटर साइकल के साथ बह चुके थे लहरों के भवर में फसी इन दिर्वियों को बहते देख किनारे पर खड़े लोगों की आस छूट गई सासे हलक में अटक गई ऐसा लगा मानो अब दोनों कभी लोट कर नहीं आएंगी लेकिन इससे पहले की पानी इन्हें बहा ले जाता दोनों युवक जान बचाने के लिए पानी में संघर्श करने लगे शायद इनकी तकदीर अच्छी थी कि दोनों युवक पानी में हाथ पाउ मारते हुए जान लेवा लहरों से लड़कर किसी तरह किनारे की तरफ हाँ पहुँचे इसके बाद एक और शक्स इन्हें बचाने के लिए पानी नो उत्रा तब कहीं जाकर इनकी जान बच पाई गरीमत है कि प्रड़कारी बाड़ ने इनकी जिन्दगी बख्ष दी वरना ऐसी लहरों के जबड़े से जिन्दा लौट पाना किसी करिशमे से कम नहीं है झाल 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 झाल